Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL spoken English Dr. Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, आज मैं आपको एक अलग सा प्रक्रिया सिखा रहा हूं। हमने एक लॉकडाउन सीरीज स्टार्ट किया है आपके लिए कि आप घर बैठ करके ना टाइम वेस्ट मत करो। मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, आप भी मेरे साथ मेहनत करें। मैं जो बुलवाता हूं आप बोलें, कुछ याद करना पड़ेगा, याद कर जाते हैं। हमेशा मैं स्ट्रक्चर सिखाया हूं, लेकिन अब मैं इस एट डेज में मैं चाहता हूं कि आप कुछ सेंटेंसेज को याद कर लें, कुछ वर्ड्स को याद कर लें, बोलने का अंदाज बदलें, डे टू डे लाइफ में शामिल करें और फिर आपको अंग्रेजी बोलना आ जाएगा। जैसे अंग्रेजी बोलने के लिए कुछ एटिकेट्स होते हैं, कुछ फॉर्मेलिटीज होते हैं जो आपको निभाने पड़ते हैं, कुछ शिष्टाचार होते हैं। जैसे आप सॉरी बोलते हो, थैंक यू बोलते हो, तो भाई ये सॉरी कितने तरह से बोल सकते हैं, भाई ये थैंक यू कैसे बोला जाए, क्या थैंक यू बोल के चुप हो जाए या थैंक यू बोल के यू आर वेलकम करें, क्या होता है ये तो सब पता है कि भाई किसी ने सैरू, अ, सॉरी कहा तो या किसी ने थैंक यू कहा तो हम उसके बदले आंसर क्या देंगे, ठीक है, इट्स ओके। लेकिन अब मुझे कहना है कि कुछ ऐसे सेंटेंसेज होंगे सॉरी में जो हम लोग सेंटेंस को बड़ा कर सकते हैं, यानी सॉरी बोल करके कुछ हम उसे फैला सकते हैं। अब वही फैलाने के लिए मैं आपको कुछ स्पेशल सेंटेंस, कुछ स्ट्रक्चर देने का प्रयास कर रहा हूं। तो मेरे दोस्त मेरे साथ देखिए और सुनो ध्यान से। एक बात और मैं आपसे करना है कि जो सेंटेंस मैं आज पढ़ाता हूं उसको आप दिन भर रिवीजन करो, कभी भी बोलने का प्रयास करो, जब आप फोन करो, किसी से बात करो तो उसे रिवीजन करो। नंबर टू बात एक करनी है कि जैसे किसी बच्चे को डिटेल क्लास करना है, पूरा क्लास करना चाहता है, बढ़िया से पढ़ना चाहता है, किसी ने DSL English app डाउनलोड किया है प्ले स्टोर से, तो जो नंबर दिया जा रहा है, ये जो नंबर दिया गया आपको, तो इस नंबर पर डाउट ना करें, वो नंबर सारे DSL कंपनी के हैं। और दूसरी बात, जो भी आपको अकाउंट नंबर दिया जाता है वो डी साइट लाइसियम कंपनी के, मेरी कंपनी है डी साइट लाइसियम, धर्मेंद्र कुमार मेरे ही अकाउंट होते हैं, आप डाउट ना करो। हाँ, अगर कोई पर्सनल अकाउंट देता है तो आप मुझसे वेरीफाई करवा लो, मुझसे बात कर सकते हो, लेकिन आप इस पे किसी भी नंबर पे आपको पे पेमेंट करने में कोई हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। आप डरना मत, आपने अगर 25 पैसा भी कंपनी में जमा किया है तो आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा, पूरा गारंटी मेरा होता है, आपको डरने की जरूरत नहीं है। धर्मेंद्र सर हैं तो चिंता किसी बात की नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। यहाँ पे हमने बात करा आपसे, सबसे पहला चीज कि यहाँ पे जैसे आपने सॉरी कहा, तो सॉरी कहने का कितने तरीका है, कितने तरह से आप सॉरी कह सकते हो। आप, आपने कोई गलती करी, सॉरी बोले कब पहले ये जानते हैं, सॉरी कब बोलना चाहिए। देखो सॉरी बोलने के बहुत तरीके हैं। जैसे आपने किसी की बात नहीं सुना, किसी कोई व्यक्ति जैसे मैं बोल रहा हूं आपने नहीं सुना तो आप बोला आई एम सॉरी सर, तो हो सकता है यह भी एक तरीका हो सकता है मैं सुना नहीं, हालांकि बोलने के तरीका है आई डिडंट गेट इट, I couldn't get it, I couldn't get your voice. बहुत तरीके हैं जो आप बोल देते हो, लेकिन सॉरी का बहुत व्यापक अर्थ है, बहुत बड़े अर्थों में सॉरी बोला जाता है। आपने कहा I am sorry, तो I am sorry का मतलब है यार मुझसे खेद हो गया। तो कोई जरूरी नहीं कि बड़ी गलती हो, छोटी गलती हो, बड़ी गलती हो, या किसी भी तरह की समस्या हो, तो आप सॉरी आजकल एक कॉमन भाषा है, आप बोलते हो I am sorry, है ना। चलते हुए चल रहे I am sorry, है ना, तो I am sorry, I am really sorry, आपने गलती कर दिया है, है ना, किसी को आपने बुरा भला कह दिया जी, किसी को आपने कुछ एक्स्ट्रा कर दिया, तो बोलो I am really sorry, I am extremely sorry, I am very sorry, I am very very sorry. तो ये जो जब भी आप बोले ना, तो आप अपनी बॉडी लैंग्वेज को ना थोड़ा सा चेंज करें। आप आपको सॉरी कहते वक्त हंसे है I am sorry, ऐसा नहीं बोलना है। आपको थोड़ा सा ना एक उस वे में बोलना है कि जिसमें आपको हल्का सा फील हो कि आपको हाँ वाकई इस काम को करने के बाद थोड़ा सा दुख फील हो रहा है। I am sorry यार, I am very sorry, I am extremely sorry यार, I am extremely sorry, I didn't do that, है ना। तो आप एक्सट्रीमली सॉरी, क्लियर, आई, आई, तो कुछ तरह से I am very sorry, I am so sorry, I am so sorry. तो इस तरह से आप किसी सेंटेंस को स्टार्ट कर सकते हो, बोल सकते हो। इस सॉरी कहने के एक तरीके हुए जिसमें आप सॉरी को आपने बोला I am sorry, I am real, मेरे साथ बोलो फटाफट। आ, इसको याद कर जाना है, हमेशा बोलने में यूज करना है। याद करने का मतलब क्या होता है? टिप ऑफ द टंग, जो भी वर्ड पढ़ाया जाए उसको यहाँ पे होना चाहिए आपके आदत में। I am extremely sorry, I am so sorry, I am very very sorry, I am very sorry, I am sorry. Clear? तो इस तरह से बोलते रहेंगे। चार लोग मिले, पांच लोग मिले, पांच तरह से बात बोल दे। दिन भर में इसका यूज कर ले। कभी किसी को बोले I am sorry, किसी को बोले I am so sorry, किसी को बोले I am extremely sorry यार, किसी को बोले I am very very sorry, किसी को बोले I am very sorry, किसी को बोले I am really sorry, किसी को बताए I am sorry. Clear? अब यहाँ पे और देखो इसका तरीका नंबर दो। अब देखते हैं गौर से। यहाँ पे हमने कहा कि मान लो किस बात के लिए आप सॉरी हो, आखिर सॉरी होने की वजह होनी चाहिए ना। एक तो आपने कह दिया I am very sorry यार, तो आपने सॉरी होने की वजह क्या है? तो आपने कहा I am, I am sorry to say that, I am sorry to say that, एक कॉमन है, इसको आपने फिट कर लिया दिमाग में कि I am sorry to say that. अब यहाँ पे स्ट्रक्चर दे दिया हमने कि सब्जेक्ट प्लस कांट लगा करके आप सेंटेंस फ्रेम कर सकते हो। I am sorry to say that plus subject plus can't plus V one plus other word. ये we one का मतलब फर्स्ट फॉर्म, डिक्शनरी के वर्ड, यानी we one का मतलब गो, कम, ये सब क्या होता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो आपने कहा I am sorry, I am sorry to say that I can't help you. जैसे किसी की मदद करना है तो आपने कहा I am sorry to say that I can't help you, यार मुझे कहते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। I am sorry to say that I can't help you, I am sorry to say that I can't go there, I am sorry to say that I can't go there, यार मुझे दुख है कि मैं वहां नहीं जा सकता। I am sorry to help you, है ना, तो I am sorry to say that I can't go there, I am sorry to say that I can't take it, I am sorry to say that I can't take tea, I am sorry to say that, है ना। तो इस तरह से I am sorry to say that, I am sorry to say that आपको याद कर लेना है और उसके बाद सेंटेंस को जोड़ देना है कांट लगा करके। I am sorry to say that I can't help you, I am sorry to say that I can't leave you, I am sorry to say that I can't, कुछ भी वट एवर कम्स, जो भी आप चाहते हो, जिस चीज के लिए आपको दुख हो रहा है, उस तरह का प्रयोग आप कर सकते हैं। हमने स्ट्रक्चर दे दिया है, इस स्ट्रक्चर को फ्रेम करना है और दिन भर में बोल देना है। देखो अंग्रेजी प्रैक्टिस करवा रहा हूं, सिर्फ मैं स्ट्रक्चर दे दूंगा, दस पढ़ा दूंगा, नहीं आएगा बोलने। आप जब तक मेरे साथ नहीं बोलोगे ना, मजा नहीं आएगा। और आप में से बहुत बच्चे मैं देख पा रहा हूं, आपके मोबाइल में मैं आपको चेक कर रहा हूं, आप बोल नहीं पा रहे हो। जब तक नहीं बोलोगे, इसको खोलो, ये डब्बा है ना, इसको खोलो, आ आप खोल के बोलो I am sorry to say that, I am sorry, इस बोलो बोलो, I am sorry to say that I can't help you, I am sorry to say that I can't take coffee, I can't take tea, I can't take it, I am sorry to say that I can't take pen. तो खुद से बोल दो I am sorry to say that I can't take it, मैं इसको नहीं ले सकता, I can't take it. I am sorry to say that I can't take borrow, मैं उधार नहीं ले सकता। I, I am sorry to say that I can't, I can't take borrow. I am sorry to say that I can't go there, है ना। I am sorry to say that I can't help you. इस तरह से आप आराम से बोल सकते हो। बोलोगे ना, याद हो गया, आगे बोलो मेरे साथ। अब देखो यहां पे थर्ड स्टेप, आपने कहा, यहां देखिए, अब आई एम सॉरी एक वर्ड दिया हमने, मान लो उतना लंबा नहीं बोलना चाहते, शॉर्ट शॉर्ट बोलना चाहते हो, तो I am बोलना चाहो तो बोलो, वरना इसे भी छुपा दो। अब सिंपल बोलो सॉरी टू हर्ट यू, यार मुझे दुख है, तुम्हें दुख पहुंचाया। मान ले कोई वर्ड बोलना, सत्य बोलना था, अब कोई सत्य बोलना जरूरी था, सत्य बोलना जरूरी था, तो आपने कह दिया sorry to hurt you, sorry to hurt you यार, तो सॉरी टू हर्ट यू, तो हर्ट मतलब क्या होता है? दुख पहुंचाना, हर्ट मतलब दुख पहुंचाना, तो सॉरी टू हर्ट यू यार, मुझे दुख पहुंचा, बुरा लगा मुझे, या I am sorry to hurt you, तो I am sorry to hurt you या sorry to hurt you. I am बोलना चाहो तो बोलो, ना बोलना चाहो कोई बात नहीं। Sorry to interrupt you, sorry to disturb you, sorry to misbehave, है ना, इस तरह से आप काम करते हो। तो I am sorry to hurt you, I am sorry to interrupt. Interrupt का मतलब होता है बीच में रोकना, बीच में टोकना। जैसे मान लो दो चार लोग बात कर रहे हैं, आपको बात अच्छा नहीं लग रहा, दो लोग बात कर रहे थे, लड़ रहे थे, आपको अच्छा नहीं लग रहा, आप बीच में गए, आपने कहा sorry to interrupt you, sorry to interrupt you यार। इंटरप्ट का मतलब होता है बीच में घुस जाना, इंटरप्ट का मतलब इंटरफेयर करना। कोई व्यक्ति कुछ कर रहा हो, आप बीच में बोल गए, उसको इंटरप्ट है, तो आप बीच में बेवजह नहीं बोल सकते। आप अंग्रेजी में एक लाइन बोल देंगे तो आपकी पर्सनालिटी बन जाएगी। दो व्यक्ति बात कर रहे हैं, राइट, तो आप बीच में गए, आपने क्या बोला, sorry to interrupt you, I am sorry to interrupt you, है ना। तो I am sorry to interrupt you, यार देखो मैं इंटरप्ट करूंगा, हालांकि मुझे नहीं करना चाहिए, बट तुम लोग आपस में जो बात कर रहे हो ना वो अच्छा बात नहीं है। तो क्या बोला? Sorry to interrupt you, right. आपने कहा सॉरी टू डिस्टर्ब यू, दो व्यक्ति बात कर रहा है या आप, आप गए वहां पे, क्या कहा? सॉरी टू डिस्टर्ब यू यार, है ना। या आपने कहा sorry to misbehave with you, हमने तुमसे जो मिसबिहेव किया था ना उसके लिए मुझे बड़ा दुख है, तो sorry to misbehave with you, गलती से हो गया, तो सॉरी तो I am sorry या sorry to misbehave with you, इस तरह से आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। तो बोलो सॉरी, इतने तरह से बोल सकते हो। अगर आपने इसे याद कर लिया ना तो सॉरी बोलने का अंदाज अलग होगा। धीरे धीरे, अभी लॉकडाउन लंबा चलेगा मुझे पता है, इस लंबे लॉकडाउन में हम लोग क्यों ना अंग्रेजी के हर वो चीज, हर वो एटिकेट्स, हर वो शिष्टाचार क्यों ना सीख लें, वो तरीका सीख लें जिसमें हम बेहतर इंग्लिश बोल सकते हैं, सीख सकते हैं। एक छोटी सी, एक जुबान खोलने पर, एक छोटी सी आप माउथ खोलते हो जिससे आपका अंग्रेजी परफॉर्मेंस आपका बेहतर हो जाता है और आप अच्छा बन जाते हो। तो DSL spoken पे आप बेहतर करने के लिए बेहतरी सीखिए। मैं Dharmendra Sir हमेशा सिखा रहा हूं। अगला देखते हैं अगला परफॉर्मेंस क्या हो सकता है। ये तीन बार आप देखिए, सॉरी तो बोल लिया, अब मुद्दा है कि thank you कैसे बोला जाए। आपने thank you सिखाया था, एक वीडियो आपने देखा होगा DSL English पर कि thank you बोलने पर क्या होता है। तो thank you अगर आपने, आपको किसी ने thank you बोला तो आप बोलते हो you are welcome या welcome करते हो, या आपने करता है ना, इस तरह से आपको पता होगा, ये वीडियो हमने बना दिया है। अब प्रश्न उठता है कि thank you कितने तरह से बोल सकते हो। तो हमने कहा thank you for, आपको, आप किसी को thank you क्यों बोलोगे भाई? कोई कोई ना काम करेगा आपको, यानी thank you के बाद आगे क्या जोड़ें और कैसे जोड़ें, ये मेरा मुद्दा है। बस समझ पा रहे हो? Thank you के बाद क्या जोड़ें और कैसे जोड़ें, मेरा बिंदु ये है, मेरा मुख्य पॉइंट ये है। मैं सिर्फ thank you नहीं बोलना सिखा रहा, thank you तो सब एक बच्चा अनपढ़ भी बोल लेता है, बट आगे का सेंटेंस कैसे जोड़ेंगे यह बिंदु है, यह चीज मैं आपको सिखाना चाहता हूं मेरे दोस्त। तो हमने कहा thank you for your useful advice. किसी ने तुम्हें सलाह दिया तो आप चुप हो गए, हाँ जी ठीक नहीं, आप बोलो thank you for your useful advice, तुम्हारे यूजफुल एडवाइस के लिए धन्यवाद। आपने कहा thank you for your support, किसी ने सपोर्ट किया तो आप क्या बोलोगे? Thank you for your support, है ना, thank you for your support. जैसे आप DSL में admission लेना चाहते हो, आपका admission नहीं हो रहा है, स्टाफ ने सपोर्ट कर दिया कि भाई ऐप डाउनलोड ऐसे करो, पेमेंट ऐसे दो, तो आपने क्या कहा उसको? Thank you for your support, है ना, thank you for your cooperation. किसी ने आपको कोऑपरेशन किया, सहायता किया, कोऑपरेट कर दिया, तो आपने कहा thank you for your cooperation, thank you for your kind help. किसी ने मदद कर दिया तो thank you for your kind help. देख रहे हो, इसको आपको याद करना है। Thank you for, speed में बोलो मेरे साथ, thank you for your kind help, बोलो बोलो मेरे साथ, बोलते रहो। Thank, नीचे से पढ़ रहा हूं, thank you for your kind help, thank you for your cooperation, thank you for your support, thank you for your useful advice. बोल रहे हो आप सब लोग? नहीं बोल, छोटे बच्चे ही बोलेगा, मैं जो बोलूं वही कॉपी करो। Thank you for your useful advice, thank you for your support, thank you for your cooperation, thank you for your kind help. I hope, देखो थोड़ा जल्दी पढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहना है।
अब देखो इसी में आप थैंक यू के सेकंड स्टेप क्या हो सकता है। अब देखो थैंक यू फॉर तो था ही वहां पे, लेकिन यहाँ पे मैं फॉर, एक्चुअली फॉर एक प्रेपोजिशन है। मैं नहीं चाहता अभी ग्रामर के टच करना, मैं चाहता हूं कि अभी आपको थोड़े थोड़े कुछ ऐसे ऐसे वर्ड सिखा दूं जो डे टू डे लाइफ में यूज होते हैं और ये बहुत जरूरी आपके लिए है। तो थैंक यू फॉर योर, अब देखो thank you for, thank you for not disturbing me. जैसे <laughs> आपको किसी ने डिस्टर्ब नहीं किया तो हमने क्या बोला, thank you for not disturbing me, thank you for not disturbing me, मुझे <laughs> डिस्टर्ब ना करने के लिए धन्यवाद। Thank you for helping me, मेरी मदद करने के लिए धन्यवाद। Thank you for helping me, thank you for coming with me, मेरे साथ आने के लिए धन्यवाद। Thank you for coming with me, thank you for advising me, मुझे सलाह देने के लिए धन्यवाद। Thank you for inviting me, मुझे इन्वाइट किया आपने, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for inviting me, तो फॉर के बाद आईएनजी भी लगा सकते हैं हम लोग। तो thank you for inviting me, thank you for advising me, thank you for coming with me, thank you for helping me, thank you for not disturbing me. तो बोल रहे हो, एक बार फिर से बोल दो मेरे साथ, thank you for, yes, thank you for, good, thank you for, good, thank you for, good, thank you for, बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर आप तैयारी कर रहे हो। आगे देखते हैं, यहां देखिए अब एक नया कॉन्सेप्ट दे रहा हूं आपको, एक नया कॉन्सेप्ट है थैंक यू के बाद। यहां पे एक वर्ड लिया हूं गेट। समझिए गेट का एक छोटा सा दे रहा हूं आज, एक डे टू डे बोलचाल की भाषा है, डे टू डे ये बोले जाने वाले कुछ वर्ड्स हैं जो आपको मैं दे रहा हूं। थैंक यू, सॉरी, गेट, ये पढ़ा रहा हूं आपको। देखो मैं लिख भी दिया है कि मॉडर्न इंग्लिश में गिव की जगह गेट का यूज करते हैं। जैसे आप गिव का प्रयोग करो, जैसे गिव मी योर पेन बोलते हो ना, गिव मी योर पेन, तुम अपना कलम देना यार। अब गिव की जगह तुम बोल सकते हो get me your pen, right. ये थोड़ा सा मॉडर्न तरीका है। आप गिव का प्रयोग करना चाहो करो, गिव मतलब देना। आपको सर गेट का मतलब पाना होता है। भाई देखो हिंदी एग्जैक्ट मत सीखो, आपको उसका सेंस लेना है। गेट मी योर पेन, तो गेट मी योर पेन का मतलब ये होगा गिव मी योर पेन। तो हमने क्या बोला, प्लीज, प्लीज चाहो तो बोलो, ना मर्जी हो ना बोलो। बेसिकली यह इंपरेटिव सेंटेंस है और इंपरेटिव सेंटेंस हमने आपको बेसिक क्लास में DSL लर्निंग के बेसिक क्लास में पढ़ाया होगा, वहां से पढ़ लेना आप, ठीक है। सेंटेंस क्या होता है इंपरेटिव, इंपरेटिव का मतलब होता है जो V one plus other word से स्टार्ट होता है उसको इंपरेटिव कहते हैं। तो बेसिकली है इंपरेटिव, लेकिन आपको क्या है कि मैं बुलवाना चाहता हूं, है ना। तो आपने सिंपल बोला get me your pen, get me your copy, get me your book, get me your watch, है ना, प्लीज लगा दिया तो रिक्वेस्ट हो गया, है ना। तो क्या बोला, please give me your pen यार, please get me your pen. तो गिव गेट की जगह आप गिव लगाना चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन आपको मॉडर्न सीखना है तो यहां पे गिव का प्रयोग करना उचित नहीं है, आप गेट का ही प्रयोग करें। तो क्या बोलना है, please get me your pen, please get me your copy book, please get me your watch, please get me your book, please get me your pen, please get me your, है ना। तो योर की जगह माई बोल सकते हो, please get me my book, please get me your my pen, please get me my bag, please get me a glass of water.
Please get me a glass of water, please get me a glass of milk, please get me a cup of coffee, please get me a cup of coffee. मुझे एक कप कॉफी दे दो, मुझे एक कप कॉफी दे दो। Please get me a cup of coffee. बोलो ना मेरे साथ, अब मैं आपको हिंदी बोलूंगा, आप अंग्रेजी बोलना। मुझे एक कलम दे दो, कृपया करके मुझे एक कलम दे दो। हाँ क्या बोला? हाँ good good, please get me a pen, बहुत बढ़िया। मुझे एक सुंदर कलम दे दो, please get me a beautiful pen, right, बहुत बढ़िया। एक बोलो मुझे एक बढ़िया सा कहानी का किताब दे दो, please get me a beautiful story books, बहुत सुंदर। मुझे एक, मुझे एक शर्ट दे दो, please get me a shirt, बहुत बढ़िया। मुझे अपना कलम दे दो, please get me your pen, बहुत बढ़िया। मुझे अपना शर्ट दे दो, please get me my shirt, बहुत बढ़िया। मुझे अपना कलम दे दो, मुझे मेरा, मुझे मेरा कलम दे दो, please get me my pen, right, बहुत सुंदर। इस तरह से बोला आपने, एक बार दो चार बार बोल लो। कृपया कर अपना किताब मुझे दे दो, please get, yes yes, please get me your book, बहुत सुंदर। इस तरह से थोड़ा प्रयास करना है, गेट मी करके your pen, your copy, my लगा देना, glass of water, glass of coffee, इस तरह से आप बोल सकते हो, बेहतर कर सकते हो। यानी मॉडर्न इंग्लिश में गिव की जगह गेट का प्रयोग करते हैं, कर सकते हैं, इससे अंग्रेजी आपका बेहतर होगा। गिव चाहो लगा सकते हो, गेट लगाओ लगा सकते हो, ज्यादा अच्छा होगा कि हम गेट का प्रयोग करें। बोलचाल की भाषा में ये आपका इंग्लिश को स्मार्ट करेगा और उसे बेहतर बनाएगा। गिव भी प्रयोग करना चाहो कर सकते हो, give me your pen, give me glass of water, give me glass of water, या get me glass of water, get me your pen, get me your book, get me a cup of coffee, get me a cup of tea, get me a cup of, इस तरह से आप बोल सकते हो, आपका इंग्लिश अच्छा हो जाएगा बेहतर। बच्चे मैं सिखाने का प्रयास कर रहा हूं, आप सीखें तो मेरा प्रयास सार्थक होगा। आप सब बेहतरीन तरीके से पढ़ते रहिए। इस वीडियो को मैं आपके लिए दे रहा हूं, आप भी पुण्य कमाइए, आप भी हजार लोगों को शेयर करिए और बात करिए, और तब जाकर के एक क्रांति की तरफ फैलेगा, हर बच्चा सीखेगा, आपकी तरह सीखना चाहेगा। और हर बच्चे को शेयर करिए। अभी बहुत सारे लोग मुझे नहीं जानते हैं, उनको जनवाइए, उनको बताइए कि यहाँ पे कैसे पढ़ाया जाता है, कैसे सिखाया जाता है। हर बच्चे के साथ डिस्कस करिए, तब पढ़ाई मजा आएगा और लोग जागेंगे तो फिर Dharmendra Sir भी को मजा आएगा। Thank you very much, फिर मिलते हैं कल नए वीडियो में। Thank you very much.